कार से हिस्टीन मुद्दों को ले और के बंगार की मुख्य मंतरी हैं 612 में ओबाज उठाती थी जब मानलेब कि सरकार यूथ उन्हीं मुद्दों को हम बोल रहे हैं डीरा मत्हलजी में वह कर रही हैं जो यूप का सब्धित कर दे कर दे और यह सवाया गुना करती है और उसमें क्रिमिनल एलिमेंट नया जुड़ गया है और आज जो संदेश खली चोटी सी घटना है जी चोटी सी दिखती है लेकिन पूरे बंगाल में तो भाहिंकर ज्वाला मुखी है कब विस्पोट होगा कहने की कठीना मुश्किल है जी हर जगा पिस प्रकार का दूसरा वो कानून नियमों को पालर करने को त्यान रही है टीचेस भरती गोटाले में लोग प्रूब हो जाता है लोगों गिनोकरी चले जाती है इनको परवार नहीं है उनको तो लगता है राजनीती में हम देख लेंगे करोड़ों करोड़ों रुप्यों के नौटों के पाहड पकड़ जाते हैं पैसे गिंते गिंते मशीन ठक जाते हैं लेकिन उनको उन लोगों से कोई परहज नहीं है यानि उन्हों नूर्मल बना दिया है कि देश के लिए संकट का विश्य है घटनाएं किसी ने किसी राज में कुछ ऐसी चिंता जाना होती है लेकिन उसको क कोई सट्रीपाई ने हरको दुखी होते हैं रास्ता खोते हैं यहां ऐसा नहीं होना चाहिए यहां ऐसा नहीं है जब साइकोलोजी करी आप यह करोगे और तीन दसक लेपके और टीम सी एक प्रकार से पचास साल बंगाल के बरबाद हो शुके हैं आज कोई नहीं आ रहे है विशय पर संदेश खाली का जो विशय था जो वहां पर उत्पिरन हुई थी टॉर्चर किया गया था मास रेप के ऐलिगेशन से पहली बार यह ख़बर रिपबलिक बंगला ने दिखाई थी और उसके बाद हमने करीब एक महींते तक कैंपेंड की थी नियाए के लिए मेरा सवाल आपसे है कि आपको लगता है कि संदेश खाली एक तरह से केंदर बिंदू नहीं एक प्रतीक बन गया है बंगल की स्थिती को लेकर और इससे जोड़ा सवाल यह है कि आप विकसित भारत की बात करते हैं इसके कांटेक्स में कि आपको लगता है विकसित बंगल को आप कैसे देखते हैं एक तो मैंने मेरा स्पर्ष्ट मत है कि तमिल नाडू और बंगार हुआ हजारों साल का हम इत्याद देखे तो कुछ ऐसी जगह हैं जिसमें देश की बहुत बड़ी सेवा कि कि देश का नितुरत्व किया है कि संकट की घड़ियों में से देश को बाहर निकाला है उसमें बंगार और तमिल नाडू का बहुत बड़ा योगदान है कि दुरुभागिसा जिए दोनों राजवितिक नेतुरत्व की विकृत मानसिक्ता की शिकार हो चुके हैं अब बंगाल में जिस प्रकार से जिन मुद्दों को लेकर के बंगाल की मुख्यमंत्री संसंद में आवाज उठाती थी जब वहां लेप की सरकार थी आज उन्हीं मुद्दों को हम बोल रहे हैं और म लेप वाले करते थे कॉंग्रेस वाले करते थे और यह सवाया गुना करती है और उसमें क्रिमिनल एलिमेंट नया जुड़ गया है और आज जो संदेश खली तो चोटी सी घटना है जी चोटी सी दिखती है लेकिन पूरे बंगाल में तो भाएंकर ज्वाला मुखी है कब व और सिरफ उन्होंने अपनी वोड़ बेंक की राज दूसरा वो कानून नियमों को पालर करने को त्यान रहे हैं टीचर भर की गोटाले में लोग प्रूब हो जाता है लोगों गिनोकरी चले जाती है इनको परवार नहीं है उनको तो लगता है राजनीती में हम देख लेंग होना यह नूर्मल बना दिया है देश के लिए संकट का विशे घटनाएं किसी ने किसी राज में कुछ ऐसी चिंता जना होती है लेकिन उसको कोई संट्रीपाई में हरको दुखी होते है रास्ता खुथते हैं यहां ऐसा नहीं है जब साइकोलोजी के लिए आप यह करोगे और तीन दसक लेटके और टीम सी एक प्रकार से पचास साल बंगाल के बरबाद हो चुके हैं जी आज कोई इंडिस्ट्री नहीं आ रहे है वहां कोई नया को सिस्टेम टेवलप नहीं हो रही है राजनिती चले जाएगी जी लोग बिचारे मुसीमत में घुजारा करते इतना मेरा देश का इतना महान राज्य है इतना महान कला इतनी महान संस्क्रती है अब सब गवारें इसकी पीड़ा है कि मोधी जी राम मंदिर के मुद्धे पर मैं कई जगे थोड़ी थोड़ी बहुत रिपोर्टिंग कर लेता है अभी तो गया था मैं जब भी जब भी वह होते हैं तो राम मंदिर के जब भी जैशी राम की बात आते एक तरश से उच्छा बढ़ जाती है यह खुलकर वोड़ी अच्छी बात है मकर विपक्ष के है जो अप्रोच है राम मंदिर को लेकर उन्होंुने कहा कि एक पूरा एक प्रान प्रतिष्ठा एक उन्होंने कहा राजनेतिक समारो या राजनेकितिक कारेक्रम उन्होंने कह दिया अब भी कहते है राममंदर जाएंगे मगर तारीक नहीं पताएंगे उसी वही अप्रोच उनका चल रहा है तो जब कि ये एक हिंदू धर्म के लिए जो जितने हिंदू है जितने सनातनी आप है मैं हूं हमारे जगे के लोगों को उनकी संस्कृति को एकजूट करने की तो आप इसको जब देख रहे हैं पोलिटिकल इशू बन चुका है और बनाने की कोशिश होगी इसका क्या रेस्पॉंस होगा इलेक्टोरेट से मैं पहले मैंने पहले इन सारे जिस परकार की भाशा लोग बोड़ इनको एक सवाल पूस्ता है जाता है हमारी देश में अंग्रेज राट तो करते ही थे शरकार तो चलाते थे और लोगों की भलाई का काम भी करते थे रेल्वे बनाते थे क्या नहीं करते क्या जरूती आजादी का इंडलोंगी वे सब तो चली रहा था स्कूले खुलती थी एस्पटाल खुलते थे रेल्वे चलती थी रोड बनते थे क्यों देश में सेकड़ों हजार लोग साहीत क्यों हुए क्यों अंडबान निकोबार काला पानी के सजा क्यों भोग रहे थे कि स्वामान श्वाविमान कोई चीज होती है जिंदन के थे पांसो साल तक राम मंदिर के लिए शायद दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ी घटना है के एक सद्धा के लिए पांसो साल तक एक सवागी लड़ता रहा हर व्यवस्ता से लड़ता रहा और मंदीर बना करके यह संगल्प पीड़ी फिड़ी लड़ाई चली सच मुझ में तो यह 500 साल का इतियास सिर्फ हिंदु को नहीं दुनिया के हर समाज में इस्पायर कर सकता है यह बलिदान का इतियास है यह त्याग का इतियास है यह तपस्या का इतियास है आप उसको भी अपने ही पुर्वजों ने किया है और गुनामी की जंजिरों के बीच किया है झाल झाल